ने शेहर की लेटिस खबरों के लिए नियूज को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं IPL में वैसे तो कई युवा खिलाडी हैं जिन्होंने अपने प्रदर्शन से काफी प्रभावित किया है उनी में से एक खिलाडी रहे हैं रिशब पंथ रिशब पंथ इस IPL में डिली की टीम की तरफ से खेल रहे हैं और शानदार प्रदर्शन भी कर रहे हैं जिसका नजारा भुदवार को हुए राजिस्थान के खिलाफ मैच में देखनी को मिला जिसमें रिशब पंथ ने मादर 29 गेंदों में 69 रन बनाए थे पंथ इस सीजन में 375 रन बनाकर औरेंज क्याब भी हासल कर चुके हैं आपको बता देगी रुड़की से लेकर दली तक का ये सफर उनका काफी महनत से भरा रहा चार अक्टूबर 1997 को हरिद्वार में पैदा हुए रिशब पंथ के पिता राजेंद्र पंथ का सपना था कि उनका बेटा देश के लिए क्रिकेट खेले और इसके लिए उन्होंने 80 चूटी का जोर लगा दिया बेटे को भैतर क्रिकेट सुविधा देने के लिए विरूड की आये और किसी ने कहा कि दिल्ली से भैतर कुछ नहीं जुसके बाद रिशब पंथ राद दो बजे की बस पकड़ कर कभी कभी दिल्ली आते थे ताकि वो 8 बजी से अभ्याद सत्र के लिए राजस्थानी पहुंच सके इसी तोरान पंत ने अपनी प्रतिभा की दम पर जल्दी ही अपना स्थान बना लिया और फिर उसके बाद पीछे मुड़ कर कभी नहीं देखा हाला कि अब उनके पिता इस दुनिया में नहीं है लेकिन उनके सपने को साकार करते दिख रहे है न्यूस ब्यूरो